पहली बात यह है कि कांग्रेस पार्टी एक बिल लेकर आई थी, उस बिल पर आज तक चर्चा क्यों नहीं हुई है? महिला सशक्तिकरण बिल, मोदी सरकार महिलाओं को आरक्षण देने को तैयार नहीं है उस बिल के तहत। मोदी सरकार महिला सशक्तिकरण बिल के ऊपर बात करने को तैयार नहीं है। नौकरियाँ यहाँ है नहीं, मध्य प्रदेश में नौकरियाँ आप बेरोजगारों को दे नहीं पाए हो, कहाँ से नौकरियाँ देंगे? नौकरियाँ ही नहीं होंगी तो आरक्षण किस काम का होगा? सिर्फ झूठी बातें हैं, झूठे दावे हैं। आज महिलाएँ असुरक्षित हैं मध्य प्रदेश में और हर तरफ से सरकार जो है जवाबदेह है। सरकार कटघरे में खड़ी है मोहन यादव जी की। मोहन यादव जी के गृह क्षेत्र में जिस तरह के मामले आए हैं महिलाओं के असुरक्षित होने के, उस सबको दबाने के लिए लीपापोती का काम किया जा रहा है। बात तो तब होगी जब ये नौकरियाँ देंगे, और नौकरियाँ देंगे तब आरक्षण की बात होगी, तो नौकरियाँ तो लेकर आई है। बड़ी जल्दी, बड़ी जल्दी जागी है सरकार, देर आए दुरुस्त आए भी नहीं कह सकता आज की तारीख में। सीधी से इस तरह की घटनाएँ सीधी सतना और विंध्य की कई जगहों से इससे पहले से आ रही हैं। कभी बैलगाड़ी के ऊपर, अ, शव को ले जाते हुए देखा, कभी बीमार को या, अ, डिलीवरी के लिए महिलाओं को, अ, जो ठेले हैं उन पर ले जाते हुए देखा। ये कोई आज की बात है क्या? ये तो बहुत पहले से चला आ रहा है। अगर सरकार सख्ती से पेश आती और इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम करती तो इस तरह के हालात नहीं बनते। सबसे पहली बात यह है कि दोषी क्या एम्बुलेंस कंपनी है या दोषी मंत्री हैं या दोषी सरकार है या दोषी मुख्यमंत्री हैं। जब तक जवाबदेही सरकार में बैठे लोग जो जिम्मेदारी के साथ बैठे हैं एक पद को लेके उनकी तय नहीं होगी तो नीचे के हालात नहीं सुधरेंगे। तो कार्रवाई सिर्फ एम्बुलेंस के ऊपर ये छोटी मछलियों में मत कीजिए, कार्रवाई बड़ी मछलियों पे भी कीजिए जो आपकी खुद की कैबिनेट में है।
थे महिला रोटी
देखिए, भाजपा सिर्फ कहती नहीं है, करके दिखाती है। नारी सशक्तिकरण और महिला हित सदैव हमारी सरकार की प्राथमिकता रहा, इसीलिए लाडली लक्ष्मी, लाडली बहना और अब ये महत्वपूर्ण कदम, इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी सहित समस्त कैबिनेट को हृदय से आभार।
एक प्रदेश सरकार ने फैसला लिया कि एम्बुलेंस जो है वो कंपनी पर फाइन लगाए, लेकिन कांग्रेस कह रही है कि छोटी मछलियों पर जो है कार्रवाई की जा रही है, बड़े लोगों को छोड़ दिया रहा है। इसको लेकर तो मंत्री जिम्मेदार हैं, उन पर कार्रवाई करनी चाहिए थी। हाथ ठेले पर सब जा रहा था।
देखिए, मध्य प्रदेश में भाजपा की डॉक्टर मोहन यादव के नेतृत्व की सरकार है। यहाँ पे कानून का राज चलता है। सख्ती से नियम कायदे तोड़ने के वालों के खिलाफ कार्रवाई भी होती है और यही इस कार्रवाई में भी हुआ है। आगे भी जब भी ऐसा होगा सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। कांग्रेस तो सिर्फ बौखलाहट में, जब सब कुछ व्यवस्थित चल रहा है तो मध्य प्रदेश में भ्रम और मध्य प्रदेश को वातावरण खराब करने के लिए बदनाम करने की साजिश कर रही है।